नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। जैसे कि हम सब जानते हैं कि हमने कम्प्लीटली अध्याय नंबर फोर्थ जो है वो पढ़ लिया है। अध्याय नंबर फोर्थ कार्बन और उसके यौगिक, ये हमारा चैप्टर था। ये हमने कम्प्लीटली इसके सुव्यवस्थित रूप से इसको पढ़ लिया है, इसके नोट्स बना लिए हैं। अब बात करते हैं इस पार्ट के अंदर दिए गए कुछ पेज नंबर पे प्रश्नों के बारे में। तो पेज नंबर अड़सठ पर कुछ प्रश्न दिए गए हैं, उन्हीं के बारे में चर्चा करते हैं। पहला प्रश्न है CO2 सूत्र वाले कार्बन डाइऑक्साइड की इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना क्या होगी? देखिए, जैसे ही CO2 हम यहाँ पर देखते हैं तो हमारे दिमाग में ऐसी संरचना बननी चाहिए, क्योंकि ऑक्सीजन डबल बॉन्ड के साथ जुड़ता है तो कहने का मतलब दोनों तरफ डबल बॉन्ड होते हैं, कार्बन की पूरी संयोजकता कंप्लीट हो जाती है। तो जैसा कि मैंने आपको समझाया था कि ऐसी संरचनाओं में देखिए दो दो इलेक्ट्रॉनों का साझा हो रहा है, ठीक है, इधर भी ऑक्सीजन के दो, इधर भी ऑक्सीजन के दो, तो ये संरचना बनाना बहुत आसान है। देखिए कैसे बनाएंगे। सबसे पहले बीच वाला कार्बन लेंगे, ठीक है, और ये रहा कार्बन हमारा, इसके दो इलेक्ट्रॉन यहाँ और दो इलेक्ट्रॉन यहाँ, और इसी के दो इलेक्ट्रॉन यहाँ, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ, ठीक है। अब जो है दो ऑक्सीजन जुड़े हुए हैं। सबसे पहले बाईं तरफ वाले ऑक्सीजन की बात करें तो ये अपने दो इलेक्ट्रॉन आगे रखेगा और अपना अष्टक पूर्ण कर लेगा, और इस प्रकार इस ऑक्सीजन के पूरे खाते में आठ इलेक्ट्रॉन हो जाते हैं। आप गिन के देख लीजिए, चार ये, दो और ये आठ हो गए, ठीक है। इसी प्रकार बीच दूसरे वाले ऑक्सीजन की बात करें तो ये भी अपने दो इलेक्ट्रॉन यहाँ रखता है और अपने खाते में पूरे के पूरे आठ इलेक्ट्रॉन कर लेता है। देखिए इसके भी आठ है, दो दो चार और चार आठ। बीच वाले कार्बन की बात करें तो इसका भी खाता पूर्ण हो जाता है, इसके पास भी आठ इलेक्ट्रॉन हो जाते हैं, चार इधर है, चार इधर है। कहने का मतलब ये कंप्लीटली सहसंयोजक बंध बना लेते हैं और ये CO2 की इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना होती है। इस संरचना को ऐसा लिखा जा सकता है, ठीक है। I hope ये आपको बहुत ईजिली समझ में आ गया होगा, हमने पढ़ लिया है। किसी को फिर भी लग रहा है समझ में नहीं आया तो मैं बता देता हूँ आपको कि ऑक्सीजन का इलेक्ट्रॉन विन्यास होता है टू एंड सिक्स, तो इसके पास बाह्यतम कक्ष में छः इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो दो दो चार और दो ये देखिए छः, तो दो का साझा करता है। इसी प्रकार इसका भी टू सिक्स, तो ये दो का यहाँ पर साझे के लिए दे देता है, दो अपने पास रख लेता है। और कार्बन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है छः नंबर पर आता है तो टू एंड फोर, तो इसके पास चार इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो दो यहाँ पे देखिए साझे के लिए दे दिए और दो इस साइड साझे के लिए दे दिए, तो इसकी संयोजकता भी कंप्लीटली पूरी हो जाती है। फिर बात करते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ। दूसरा प्रश्न है कि सल्फर के आठ परमाणु से बने सल्फर के अणु की इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना क्या होगी। सल्फर के आठ परमाणु एक अंगूठी के रूप में आपस में जुड़े हुए हैं। अब इस प्रश्न को देखकर आपके आंसर पर नजर गई होगी और आप आंसर देखते आपके दिमाग में आ गया होगा कि इस प्रकार अंगूठी बना देंगे और आठ सल्फर जोड़ देंगे। लेकिन यह इंपॉर्टेंट बात यह रहती है कि हम जब से इस प्रश्न को वापस अनदेखा करेंगे और भूल जाएंगे तब हम ये नहीं बना पाएंगे, क्योंकि सल्फर जो है वो सोलह नंबर पर आता है। सल्फर सोलह पर आता है तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है टू एट सिक्स। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है।
बाह्यतम कक्ष में छः इलेक्ट्रॉन है, इसका मतलब इसके पास बाह्यतम कोष में छः इलेक्ट्रॉन है, तो ये किस प्रकार साझा करेगा देखो। तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन जो अंगूठी रूमा संरचना में जुड़े होंगे तो आपको पता है एक पूरा गोला बनेगा इस प्रकार, अंगूठी गोल होती है, ठीक है, ऐसा गोला बनेगा। लेकिन बॉन्ड कभी भी गोले में नहीं होते, बॉन्ड जो होते हैं सीधे होते हैं, ठीक है। तो हालांकि बनाना तो गोलाकार ही है, लेकिन बाद में बॉन्ड को बंद को जोड़ना है। कैसे जोड़ेंगे देखिए, मैं एक सल्फर की बात करूं तो यहाँ पर देखिए एक सल्फर है, इसके पास में छः इलेक्ट्रॉन है, तो एक एक इलेक्ट्रॉन तो ये अपने साझे के लिए दे देता है, तो पीछे बच गए चार इलेक्ट्रॉन, एक दो तीन चार, ठीक है। तो ये इससे साझा कर लेगा और ये इधर साझा कर लेगा, जैसे मैंने ये बता दिया आपको, ठीक है। इसी प्रकार दूसरा सल्फर वो चार इलेक्ट्रॉन तो अपने पास रख लेगा और ये एक एक इलेक्ट्रॉन जो है साझे के रूप में दे देगा। इसी प्रकार तीसरा सल्फर, तो कहने का मतलब ये एक सल्फर की इस प्रकार की लंबी श्रृंखला बन जाती है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, अगले प्रश्न पेज नंबर छिहत्तर पे है। क्या प्रश्न है ये देखिएगा। इन प्रश्नों में ये बातें मुख्य रूप से ध्यान रखनी है हमें। पेंटेन के लिए आप कितने संरचनात्मक समावयव का चित्रण कर सकते हैं? देखिए पेंटेन, ठीक है, पेंटेन से जैसे ही पता चलेगा हम लिखेंगे पाँच कार्बन। कितने संरचनात्मक समावयी, कितने संरचनात्मक समय मतलब पेंटेन की कितनी श्रृंखलाएं बना जा, जा सकती है। तो कैसी कैसी संरचनाएं बनाई जा सकती है? पहली संरचना देखिए pentane, C S three, C S two, C S two, C S two, C S two, पाँच कार्बन हो गए, तो ये पेंटेन है, इसे एन पेंटेन भी पढ़ा जाता है। तो पहला तो ऐसे बना सकते हैं। दूसरा क्या तरीका, यहाँ आइसो समूह बना दो, चार कार्बन को ऐसे जोड़ दो, एक शाखा निकाल दो। जब एक शाखा निकाल देते हैं तब उसको बोलते हैं आइसोपेंटेन। और तीसरा ये तरीका है कि एक कार्बन बीच में रख दो, चार कार्बन साइड में जोड़ दो, ये भी होगा तो पेंटेन ही, लेकिन इसका नाम हो जाएगा नियोपेंटेन, इसका नाम रखेंगे हम नियोपेंटेन, ठीक है। तो ये तीन समावयी बनते हैं। ऊपर जितने भी प्रश्न मैंने अभी तक बताए वो सारे आपको अपनी नोटबुक में करने हैं, ठीक है, और ये प्रश्न भी करना था। अब दूसरा प्रश्न है, दूसरा प्रश्न क्या है? कार्बन के दो गुणधर्म कौन से हैं जिसके कारण हमारे चारों ओर कार्बन यौगिकों की विशाल संख्या दिखाई देती है? तो ऐसे दो गुण क्या है? देखिए पहला गुण है श्रृंखलन, दूसरा गुण है संयोजकता। यानी कार्बन कार्बन में श्रृंखला का गुण पाया जाता है जिससे ये बहुत लंबी क्षमता का कार्बन श्रृंखला बना सकते हैं। और तीसरी बात, दूसरी बात होती है संयोजकता, यानी कार्बन की संयोजकता चार होती है, अतः इसमें कार्बन के चार अन्य परमाणु या कुछ संयोजक तत्वों के परमाणु के साथ आबंध बनाने की क्षमता होती है। तो ये आप प्रश्न मत करना, हो गया अपने प्रश्न ये। अगला प्रश्न है साइक्लोपेंटेन का सूत्र और इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना क्या होगी? साइक्लोपेंटेन, देखिए साइक्लो का वर्ड हुआ बंद संरचना है और पेंटेन का मतलब पांच कार्बन है। तो जैसे ही मेरे दिमाग में ये चलेगा तो मैं इस प्रकार की संरचना बनाऊंगा।
ठीक है, येलो, ये साइक्लोपेंटेन हो गया। बस करना क्या, संयोजकता पूरी कर दो, दो हाइड्रोजन इधर, दो इधर, दो इधर, दो इधर और दो इधर, ये इस प्रकार की संरचना बन जाएगी। ये रही संरचना। लेकिन रही बात इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना की, तो इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना कैसे बनाएंगे? देखिए इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना बनाने के लिए मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में हिंट कर देता हूँ। देखिए जैसे मैं आपके सामने बात करूँ, जैसे कोई एक कार्बन ले लेते हैं अपन, सबसे ऊपर वाला कार्बन, तो एक कार्बन की चार संयोजकता होती है, तो एक इलेक्ट्रॉन तो इधर बंद बंद बनाएगा और एक इलेक्ट्रॉन इधर बंद बनाएगा। कितने बंद बन गए? दो बंद इलेक्ट्रॉन और बच गए, तो दो जो है वो हाइड्रोजन के लिए काम आ जाएंगे। तो इधर बंद बनाने के लिए ये लो कार्बन आ गया और इधर बंद बनाने के लिए भी कार्बन आ गया, और ये जो एक एक इलेक्ट्रॉन बच गए यहाँ पर एक एक हाइड्रोजन आ जाएंगे, बंद बना लेंगे, ठीक है। इसी प्रकार इस कार्बन का एक तो यहाँ आ गया, दूसरा यहाँ आएगा, ठीक है, और ये दो हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन जो बच गए हैं वो हाइड्रोजन से जुड़ेंगे, ठीक है। और इसी प्रकार ये हो जाएगा, तो हो गए पाँच, एक दो तीन चार पाँच, और ये दो दो इलेक्ट्रॉन जो है वो हाइड्रोजन जुड़ जाएंगे। तो ये होगी इनकी इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना। क्योंकि यहाँ पे हमें बॉन्ड नहीं बनाना है, क्योंकि बॉन्ड इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना में हम नहीं दर्शाते हैं, तो हमें सिर्फ इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना बनानी है। तो इस प्रकार की जो संरचना बनी हुई है, जैसे कि आप चित्र में देख पा रहे हो, ये ऐसी संरचना हम बना सकते हैं। अगर आपको ये संरचनाएं समझ में नहीं आ रही है तो मैं आपको बता देता हूँ, एक बार फिर वापस रिपीट कर देता हूँ। इसमें देखिए जैसे एक कार्बन बना दिया, उसके साथ में ये दो इलेक्ट्रॉन साझे के रूप में आ जाएंगे, दूसरा कार्बन बना देंगे, इसके भी दो इलेक्ट्रॉन साझे के रूप में आ जाएंगे, ठीक है, इसके भी दो इलेक्ट्रॉन साझे के रूप में, और दो इलेक्ट्रॉन जो बच गए हैं उनके साथ में हाइड्रोजन अपना इलेक्ट्रॉन लेकर आएगा। ये देखिए, ठीक है, यहाँ पर भी दो इलेक्ट्रॉन बच गए हैं, इनके साथ में हाइड्रोजन अपना इलेक्ट्रॉन लेकर आएगा। यहाँ पर भी सेम, ये देखिए हाइड्रोजन, और इसी प्रकार ये जो चौथा कार्बन, पहले कार्बन बना लें सारे, फिर बॉन्ड बना दीजिए, तो एक यहाँ, एक यहाँ, ये ऐसे, ठीक है। और जो बच गए हैं उनके साथ में हाइड्रोजन आ जाएंगे, एक इधर, एक इधर, एक यहाँ, एक यहाँ, ठीक है। तो इस प्रकार आप ये साइक्लोपेंटेन की इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना बना सकते हो, ठीक है। बहुत ईजी, आराम से आप थोड़ा सा प्रयास कीजिए, हो जाएगा आपसे। चलिए आगे बात करते हैं अगला प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि निम्न यौगिकों की संरचनाएं चित्रित कीजिए। पहला एथेनोइक अम्ल, देखिए यहाँ एथेनोइक अम्ल है और एथेनोइक अम्ल हम जानते हैं C H three C O O H, ये एथेनोइक अम्ल होता है। लेकिन यहाँ पर इसकी संरचना बनानी है तो संरचना कैसे बनाएंगे, देखिए ये रही संरचना। ये पहला कार्बन सी एच थ्री है, ये देखिए सी एच थ्री, तो तीन हाइड्रोजन जोड़ दिए, ठीक है। दूसरा सी ओ एच, देखिए सी ओ एच ऐसे जुड़ता है, मैंने आपको कई दफ़ा बता दिया है, ठीक है। तो ये रहा देखिए, ये डबल बॉन्ड ऑक्सीजन से और ये ओ एच से, तो ये हो गया आपका एथेनोइक अम्ल। दूसरा होता है ब्रोमोपेंटेन, तो ब्रोमोपेंटेन का मतलब क्या होता है, पाँच कार्बन की लंबी श्रृंखला बना दो, ठीक है, और कहीं पर भी जहाँ आपकी इच्छा है बी आर जोड़ दो, बी आर का मतलब ब्रोमो। अब ये बी आर जरूरी नहीं आप यहाँ जोड़ो, आप चाहो तो यहाँ पर भी जोड़ सकते हो, यहाँ पर भी जोड़ सकते हो, यहाँ पर कहीं पर भी, ठीक है। तो इसको पढ़ा जाता है ब्रोमोपेंटेन, यानी एक ब्रोमाइड होना चाहिए। तीसरा ब्यूटेनॉन, देखिए ओन आ रहा है, ओन का मतलब कीटोन है, तो ब्यूटेनॉन का मतलब है चार कार्बन, तो एक दो तीन चार, ठीक है। अब यहाँ पर एक कीटोन होना चाहिए, तो मैं चलो यहाँ कीटोन लगा देता हूँ, बाकी की संयोजकता पूरी कर दो, यहाँ तीन, यहाँ दो और यहाँ तीन, तो ये हो जाएगा ब्यूटेनॉन, ठीक है। और लास्ट आता है हेक्सेनल, अल लगा है मतलब इसके अंदर एल्डिहाइड समूह है पीछे, सी एच ओ है, ठीक है, इसको एल्डिहाइड समूह पढ़ा जाता है। और हेक्सेन मतलब छः कार्बन है, तो यहाँ देखिए एक दो तीन चार पाँच छः कार्बन हो गए और इसमें लास्ट वाला जो समूह है वो एल्डिहाइड समूह है। इस प्रकार ये संरचना बन जाती है हेक्सेनल, ठीक है। आगे के प्रश्न हम नेक्स्ट क्लास में लेंगे, तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।